Hello everyone, welcome in this bio channel Jeewan Jyoti Biology. In this topic I am going to explain you cardiac impulse. Cardiac impulse explain करने का मतलब मैं आपको ये बताने जा रही हूँ कि हमारा हार्ट किस तरीके से धड़कता है। ठीक है, तो हम सबसे पहले लिख देते हैं हमारा topic that is termed as cardiac impulse. ये हो गया, यानी कैसे चलेंगे और कैसे इसकी बीट्स जो है वो आगे काम करती हैं। ह्यूमन हार्ट मायोजेनिक होता है। मायोजेनिक का मतलब होता है कि इसको पल्सेशन देने के लिए जो भी नोड्स हैं, जो टिश्यूज़ हैं, वो इस हार्ट के अंदर ही हैं। यहाँ स्क्रीन पर आपके सामने एक हार्ट पहले से बनाकर रखा हुआ है, आप देखिए। As we know that this part, ऊपर वाले पार्ट को हम लोग ऑरिकल कहते हैं, E A U R I C L E लिख लिया हमने। नीचे वाले इस पार्ट को हम लोग वेंट्रिकल कहते हैं, ये हो गया V E N T R I C L E. ठीक है, अब इस ऑरिकल और वेंट्रिकल के हर एक चैम्बर में पल्सेशन होना ज़रूरी है, तभी हमारा जो ब्लड इस हार्ट के अंदर है that will be pumped in different organs. So I am going to start all those things कि किस तरीके से हम, अ, इस हार्ट के पल्सेशन को यानी धड़कन को कंटिन्यू करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट is कि जो ह्यूमन हार्ट है वो मायोजेनिक है। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड जो आपके बहुत सारी कॉम्पिटिशन्स में भी पूछा जाता है, मायोजेनिक। मायो वर्ड बेटा हम लोग मसल्स के लिए इस्तेमाल करते हैं। Myo word is always use for the muscular. यहाँ हम कार्डियक मसल्स की बात कर रहे हैं। ह्यूमन हार्ट मायोजेनिक का है, इसका मतलब कि the impulse will be generated inside the muscles of heart itself. Heart के अंदर ही मसल्स में इम्पल्स स्टार्ट होगा। Auricle is again divided into two chambers, क्योंकि हम लोग नाम लेंगे एक एक करके, इसलिए मैं बोल बोल के बता रही हूँ आपको। This one is to be termed as left auricle, ये हमने लगा लिया। This one is known as right auricle, ये हमने लगा लिया। उल्टा इसलिए होगा क्योंकि ये वर्टिब्रेट है। लेफ्ट ऑरिकल के नीचे वाला हिस्सा ये लेफ्ट वेंट्रिकल, और, अ, राइट ऑरिकल के नीचे वाला हिस्सा ये हमारा हो जाएगा राइट वेंट्रिकल, ये लगा लिया हमने। ये हमें पता है कि राइट साइड में हमारा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है और वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ऊपर से सुपीरियर वेना केवा लेकर आ रहा है। लिखना ज़रूरी है क्योंकि हमें पता होना चाहिए कि हमने इसका नाम ऐसा क्यों रखा है। तो ये हमने सुपीरियर वेना केवा बना लेना है, ये बन गई, ये आ गए हम, ये superior vena cava is there, right. ये थोड़ा सा कलर ले लेते हैं इसको, ये आ गया।
ये बन गया सुपीरियर वेना केवा। यहाँ पे हमारा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड यहाँ इकट्ठा होता है। मुद्दा इस समय ये है कि हम इम्पल्स कैसे जनरेट कर रहे हैं। तो सुपीरियर वेना केवा के लिए हम लिख लेते हैं S for superior, V for vena cava, ठीक है, सी और लगा लेते हैं तो सुपीरियर वेना केवा हो गया। इस सुपीरियर वेना केवा के ठीक नीचे, just below the superior vena cava, into the right auricle, right auricle के अंदर सबसे बड़ा नोड, ये देखिए सबसे बड़ा नोड, ठीक है, जिसको हम साइनो एट्रियल नोड के नाम से जानते हैं। ये हो गई हमारी साइनो एट्रियल नोड की लेबलिंग। आइए इसकी भी बात कर लेते हैं। ये ले लीजिए, ये हो गया हमारा साइनो एट्रियल नोड, सबसे बड़ा नोड, पल्स का जनरेटर, क्योंकि यहाँ से पल्सेशन स्टार्ट हुआ है बिना किसी नर्वस इम्पल्स के स्टार्टिंग के, यानी खुद ब खुद कार्डियक मसल्स के अंदर ये नोड्स हैं जो पल्सेशन खुद स्टार्ट कर रही है। देखिए पल्सेशन इधर भी जा रहा है, इधर भी जा रहा है, इधर भी जा रहा है, है ना। तो क्योंकि पल्सेशन स्टार्ट हुआ है इसलिए इसका नाम हम natural pacemaker रखते हैं। आरटीएल, आर्टिफिशियल pacemaker भी आपने सुना होगा। जब ये natural pacemaker काम करना बंद कर देता है तब हम लोग आर्टिफिशियल pacemaker के नाम का इस्तेमाल करते हैं। फिलहाल यहाँ साइनोएट्रियल नोड का नाम साइनोएट्रियल क्यों है? क्योंकि साइनस ये सुपीरियर वेना केवा के ठीक नीचे एट्रियम के अंदर पाया जाता है, इसलिए इसका नाम साइनोएट्रियल नोड है। In the same right auricle, इसी राइट ऑरिकल में यहाँ देखिए आप, ये हमारा प्रेजेंट है atrioventricular नोड, ये हो गया। The question arises why it is to be termed as atrioventricular node, इसलिए क्योंकि एट्रियम में है प्लस वेंट्रिकल के ठीक ऊपर है और राइट ऑरिकल में ये थोड़ा सा लेफ्ट साइड की तरफ है बट है ऑरिकल के अंदर ही, तो इसे हम बोलते हैं atrioventricular नोड। ओके, आप इसके अंदर साइनोएट्रियल नोड और atrioventricular नोड को कनेक्ट करते हुए कुछ फाइबर्स इम्पल्स को नीचे लेकर आते हैं। That means SA node impulse को, पल्सेशन को यहाँ से यहाँ तक भेज रहा है, ये देखिए, यहाँ से यहाँ तक भेज रहा है, ये देखिए, और वो उसी इम्पल्स को AV node में ट्रांसफ़र भी कर रहा है, ये देखिए। और फिर, फिर जो atrioventricular नोड है वहाँ से एक छोटा सा बंडल ओरिजिनेट होता है। बंडल एक ऐसा बंडल जो कंबाइंड है, मतलब छोटा पार्ट है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक के पार्ट, पार्ट तक को, जब तक कि वो डिवाइड ना हो, उसको हम atrioventricular बंडल के नाम से जानते हैं। तो ये हमने लगा लिया atrioventricular बंडल। ऐसे कह सकते हैं that impulse from atrioventricular node will be conducted into the wall of the ventricle through atrioventricular bundle.
AV node से यानी हम दोनों, यानी इसमें और इसमें तो इम्पल्स को हमने कंडक्ट करा लिया, लेकिन जब तक वेंट्रिकल में इम्पल्स नहीं आएगा, जब तक वहाँ पल्सेशन नहीं होगा, तब तक ब्लड को हम आगे कैसे बढ़ाएंगे, ब्लड को पंप कैसे करेंगे। तो AV node से मैसेज को नीचे भेजने के लिए, इम्पल्स को, पल्सेशन को नीचे भेजने के लिए हमारे पास एट्रियोवेंट्रिकुलर बंडल है। अच्छा, उसके बाद ये जो रेड कलर की लाइन यहाँ ड्रॉ कर रही है, ये जो रेड है, इस रेड कलर की लाइन को this one, this red colour and this red colour, ये जो दिख रही है आपको, ये जब दोनों वेंट्रिकल के बीच की सेप्टम को, इस सेप्टम को, इस रेड वाले सेप्टम को हम लोग intraventricular, I N T R A, I N T R A, intra ventricular, V E N T R I C U L A R, intra, intraventricular septum के नाम से जानते हैं। सेप्टम का मतलब जो अलग करे, इंट्रा का मतलब जब उसी पर्टिकुलर पार्ट के अंदर हो, बीच में हो। यानी अब हम बोलेंगे कि atrioventricular bundle divides into right and left branch of bundle of His. तो अब आप देखिए, आप ये देखिए, इसकी अगर हम पहले वाली लाइन के पास ले जाएं ये, तो ये हो गई right branch of bundle of His, और अगर इसी से हम अगर इसमें लेकर जाएं तो ये हो जाएगी left branch of bundle of His, ये और ये येलो वाला पार्ट, क्योंकि जो फाइबर्स हैं जो इस इम्पल्स को, इसको कंडक्ट कर रहे हैं, उसके लिए येलो कलर का इस्तेमाल किया है। अब जो इम्पल्स है वो कार्डियक मसल्स जो कि वेंट्रिकल की वॉल्स, वॉल्स में लगी हुई हैं, that in the cardiac muscles which are present in the wall of the ventricles, वो इसके डिफरेंट ब्रांचेस से होते हुए दोनों ब्रांच जो अलग-अलग वॉल में गई हैं, इस तरीके से कार्डियक मसल्स के अंदर जो इम्पल्स है उस मैसेज को आगे बढ़ाएंगी ताकि वेंट्रिकल पंप हो जाए, वेंट्रिकल में भी पल्सेशन हो जाए। नोटिस करिए ये जो इम्पल्स है वो कॉर्डा टेंडिनाई जो ब्लू कलर से ड्रॉ किया हुआ है, ये कॉर्डा टेंडिनाई है, इसको C H O R D A E tendinae के लिए हम टी लिख लेते हैं। ये कॉर्डा टेंडिनाई बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वॉल्व को कंट्रोल करते हैं, इसकी बात हो रही है इस समय। ये कॉर्डा टेंडिनाई यहाँ बाइकस्पिड है और ये कॉर्डा टेंडिनाई ये ट्राइकस्पिड है वॉल्व, ये बना हुआ है, यानी इसको भी कंट्रोल कर रही है। जब तक वॉल्व्स खुलेंगे नहीं तब तक ब्लड को हम इधर से ऐसे कैसे लाएंगे और इधर से ऐसे कैसे लाएंगे। That means purkinje fiber जो बहुत फाइन छोटे छोटे फाइबर्स हैं, वो purkinje fibers bundle of His से जनरेट हुए हैं और bundle of His से जनरेट होने के बाद वो फाइबर्स बहुत ही फाइनली, फाइनली का मतलब ये चले गए, हमने निकाल लिया purkinje fibres को ऐसे बहुत ही फाइनली वेंट्रिकल की दोनों वॉल वॉल की तरफ लेफ्ट और साइड, लेफ्ट साइड और राइट साइड होते हुए ये इस तरफ के purkinje fiber हो गए। तो इसको हम पी एफ ले लिख लेते हैं। That means this is going to the left side and this one is going to the right side. यहाँ इसको भी हम पी एफ लिख लेते हैं ताकि बहुत क्लियर हो जाए। एक बार में ये हार्ट जितना भी ब्लड पंप करता है ना, उसको हम लोग स्ट्रोक वॉल्यूम कहते हैं। एक धक्का मारा तो वो एक स्ट्रोक हो गया, एक बार में जो चला गया उसको हम लोग स्ट्रोक वॉल्यूम कहते हैं। तो हम यहाँ लिख लेते हैं, एक नया सा टर्म है हमारे पास, यानी स्ट्रोक वॉल्यूम का मतलब होता है एक बार के पंप में जितनी बार वो, जितना ब्लड जो वो बाहर निकाल दे, यानी पंप कर दे। टोटल आउटपुट कितना हो जाएगा एक मिनट में? ये हार्ट वेरिएबल है 72 टू 75 टाइम्स, तो यानी स्ट्रोक वॉल्यूम को अगर हम 72 या 75 से मल्टीप्लाई कर दें तो जो हमें वैल्यू मिल जाएगी वो हमारी टोटल आउटपुट हो जाएगी हार्ट की। ठीक है, अब हम आते हैं हार्ट साउंड्स की तरफ। यहाँ इस डायग्राम में देखिए बाइकस्पिड, ये बाइकस्पिड है और ट्राइकस्पिड, ये ट्राइकस्पिड है। इसको हमने पहले से ही ड्रॉ करके रखा हुआ था, तो यहाँ हम हार्ट साउंड को एक्सप्लेन करने जा रहे हैं। ठीक है, हार्ट साउंड को एक्सप्लेन जब करेंगे तो यहाँ ऑलरेडी मैंने बाइकस्पिड ड्रॉ कर रखा है। कलर आपका थोड़ा सा हम चेंज कर लेते हैं ताकि आप फिर वापस अपने हार्ट के डायग्राम में आ जाए। हार्ट साउंड दो तरीके के आपको सुनाई देते हैं, लब और डब। और दूसरी चीज़ हमें ये याद करनी है कि दोनों ही साउंड हमारे हार्ट के वॉल्व के क्लोजर पे हैं, कोई भी साउंड ओपनिंग में नहीं है। तो हार्ट साउंड आपके एग्जाम का एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आइए चलते हैं। बाइकस्पिड वॉल्व को हमने यहाँ बना रखा है, this is, इसको ले लेते हैं ट्राइकस्पिड वॉल्व को। क्वेश्चन ये उठता है कि हम इसको बाइकस्पिड ट्राइकस्पिड कहते क्यों हैं, ये भी बता देते हैं आपको। ये देखिए, ये हमारा बाइकस्पिड हो गया, दो फ्लैप के जैसे दिख रहे हैं, और ये हमारा ट्राइकस्पिड हो गया क्योंकि हमें तीन फ्लैप के जैसे दिख रहे हैं। कस्प का मतलब होता है बच्चों एक हिल है ना, ऊपर की तरफ ऐसे ऐसे, इस वाले पार्ट को हम कस्प कहते हैं, ये हिस्सा कस्प कहलाता है। तो जब डायग्राम के अंदर ऐसे दो कस्प दिखाई पड़े हैं ना, एक cusp number one and cusp number two, तो बाइकस्पिड हो गया। जब ये तीन दिखाई पड़े हैं ना, जैसे ऐसे वन कस्प नंबर वन, फिर ऐसे कस्प नंबर टू, फिर ऐसे कस्प नंबर थ्री, यानी तीन, दो पीक्स यहाँ दिख रहे हैं तो तीन पीक्स यहाँ दिख रहे हैं, राइट, तो हम इसको ट्राइकस्पिड कहेंगे। बस ये है तरीका। कस्प का मतलब होता है किसी हिल रीजन या पहाड़ी रीजन के ऊपर का जो उभार हो उसको हम कस्प कहते हैं। टूथ के लिए भी हम इसका इस्तेमाल करते हैं, और premolars are bicuspid, right, your molars are tricuspid, है ना। इस तरीके से वर्ड्स का हम इस्तेमाल करते हैं, तो वर्ड का मीनिंग भी पता होना बहुत ज़रूरी है। हमारे पास दो वॉल्व हो गए। अब आप नोटिस करिए कि ये बाइकस्पिड वॉल्व ऑरिकल, ये ऑरिकल हो गया, ये लिख लेते हैं, और वेंट्रिकल, ये वेंट्रिकल हो गया, वी लिख लेते हैं। इन दोनों के बीच में है।
तो वो वॉल्व बाइकस्पिड हो यानी ये हो, या वो वॉल्व ट्राइकस्पिड हो यानी ये हो, ये लगा लिया देखिए ये, इन दोनों वॉल्व को हम atrioventicular valve कहते हैं, यानी ये atrioventicular valve मतलब ऑरिकल से वेंट्रिकल के बीच में पाया जाने वाला वॉल्व। अब पहला साउंड जो हमारा आता है वो है lub, L U B, lub sound. तो first sound is generated at the closure of bicuspid valve and tricuspid valve. हमने पहला साउंड लब बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वॉल्व के बंद होने पर सुना। क्वेश्चन ये उठता है कि अब दूसरा साउंड डब कब सुनाई पड़ेगा। आइए इस वाले पार्ट से यानी राइट लेफ्ट वेंट्रिकल से अरोटा ओरिजिनेट होती है, आपको भी पता है, ये हमने अरोटा लगा ली। अरोटा का मतलब होता है कि ये वो हिस्सा बना जिससे हम प्योर ब्लड, ऑक्सीजनेटेड ब्लड को इस वॉल्व को अंदर से हम नहीं दिखा सकते, इसलिए हटा रहे हैं। वॉल्व यहाँ है, राइट। अब हम इसमें क्या करेंगे कि इस एरोटा के अंदर तीन semilunar valve लगे हैं। आपका कलर फिर चेंज कर दे ताकि दिखाई पड़े, यानी वॉल्व सेमी ल्यूनर मतलब चंद्रमा के आकार का, चंद्रमा के जैसा। तो देखते हैं, लगाते हैं ऐसे वन टू एंड थ्री, पूरा लगा लेते हैं वन टू एंड थ्री, यानी ब्लड को यहाँ से यहाँ पंप होना है। तो ये जो सेमी ल्यूनर है इसकी लेबलिंग कर लेते हैं, इसको हम ऑर्टा बोलेंगे, A O R T A. Aorta का काम क्या है? ऑर्टा का काम ये है कि हम लेफ्ट वेंट्रिकल से प्योर ऑक्सीजनेटेड ब्लड को, ऑक्सीजनेटेड ब्लड लिख लेते हैं, ऑक्सीजनेटेड ब्लड को ऑर्टा पूरी बॉडी में लेके जाएगा। आइए इस वॉल्व को हम कहते हैं, क्योंकि ऑर्टा के बेस पे है, aortic, A R O T I C, aortic, semi S E M I आधा, चंद्रमा के जैसा lunar, right, aortic semi lunar valve, ये लगा लिया हमने, ठीक है। तो ये एरोटिक सेमी ल्यूनर वॉल्व हो गया। अब ऐसा ही एक सेमी ल्यूनर वॉल्व यहाँ राइट वेंट्रिकल से जब पल्मोनरी ट्रंक निकलती है ना, उस पर भी लगा होता है, ऐसे निकले। फिर हम इसके ऊपर से आएंगे, ये आ गए इसके ऊपर से, यूं ऐसे ऐसे। डेफिनेट सी बात है कि अंदर वाली चीज़ों को हमें हटाना पड़ेगा, हटा लेते हैं थोड़ा सा, ये हट गया, ये देखिए क्लीन हो गया, ठीक। और फिर ये एरोटा के नीचे से फर्केट होता हुआ निकल जाएगा। इसको हमें राइट और लेफ्ट लंग में भेजना है, तो हम इसको राइट और लेफ्ट लंग में भेज दे रहे हैं। देखिए इसके नीचे से होता हुआ ये इस तरफ के लंग में चला जाएगा और ये इधर वाले पार्ट में आ जाएगा, ऐसे और ऐसे, ये आ गया।
ऐसे, ठीक है। तो इसके भी बेस पे वन टू एंड थ्री इसको हम कहेंगे, क्योंकि ये पल्मोनरी पे है, लेबलिंग कर लेते हैं, है ना, ये पल्मोनरी ट्रंक पे है, इसको बोलेंगे हम P U L M O N A R Y pulmonary T R U N K trunk, ठीक है। तो ये वाला क्योंकि पल्मोनरी ट्रंक के बेस पे है ना, तो इसको हम कहेंगे pulmonary P U L M P U L M R, spelling error is there, pulmonary. Let me do the correction also, या राइट। सो ये हो गया आपका पल्मोनरी semilunar valve, ठीक है। अब क्या हुआ, अब हुआ ये है कि हमारे जो सेकेंड वाला साउंड है जिसके लिए हमने यहाँ पे डप लिख रखा है, पहला साउंड हमारा लब, दूसरा साउंड हमारा डप, ठीक है। तो उस डप साउंड में शार्प भी है, आवाज़ तेज है। लब आप बोलिए तो देखो थोड़ा सॉफ्ट साउंड है, दूसरा साउंड आप डप बोलते हैं तो थोड़ा तेज है, लब डप लब डप। तो जब पहली बार जब साउंड आ रहा था तो हमने atrioventicular valve को क्लोज किया था, हमने बाइकस्पिड को क्लोज किया था और ट्राइकस्पिड को क्लोज किया था। दूसरा डब साउंड आ रहा है तो हम एरोटिक semilunar valve इसको क्लोज करेंगे और नेक्स्ट क्या करेंगे, पल्मोनरी semilunar valve को क्लोज करेंगे। अब आखिरी पॉइंट, इन हार्ट साउंड को हम लोग मेजर कैसे करते हैं, तो एपरेटस का नाम है stethoscope. Thank you and bye bye.